दोस्तों, अगर आप यूज करते हैं realme c55 का फ़ोन, तो जब भी आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ यानी रीस्टार्ट या स्विच ऑफ या पावर ऑफ कुछ भी करना चाहते हैं तो आप अपने पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो बार बार आपको यहाँ पे गूगल असिस्टेंट देखने को मिल रहा होगा और आपके फ़ोन में स्विच ऑफ, रीस्टार्ट या कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा होगा। तो आप ये अपने जो है सेटिंग से इसको सही कर सकते हैं, क्योंकि हर हर एक फ़ोन जो अब नए आ रहे हैं सब में यही सेटिंग मिल रही है, तो इसको हमें सही करना पड़ता है वो भी अपने सेटिंग से। तो सबसे पहले हम अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों राइट साइड यहाँ पे सर्च का आइकान है, सर्च के आइकान पे हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे बहुत ही ईजी तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। सर्च के आइकान पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है power, P O W E R, power लिखना है। इसके बाद आप बटन लिख सकते हैं, पावर बटन। स्पेलिंग आप सही लिखेंगे, स्पेस लास्ट में नहीं लगाएंगे। पावर बटन लिख देंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा press and hold power button का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अगेन ये ऑप्शन आपको स्क्रीन पर देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लॉन्च गूगल असिस्टेंट ऑलरेडी यहाँ पे सेट है, इसलिए गूगल असिस्टेंट ओपन हो रहा था। हम इस पर क्लिक करके enable and power and emergency menu पर क्लिक कर देंगे और ओके कर देंगे। अब दोस्तों हम अपने फ़ोन में यहाँ पे आते हैं तो लॉक इस लॉक बटन को आप लॉन्ग प्रेस करते हैं, पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हो पावर ऑफ करने का और रीस्टार्ट करने का ऑप्शन मिलता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें।